हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरे यूटूब चैनल चोपडा एजुकेसन और मैं हूँ हरसाई चोपडा दोस्तो काफी स्टुडेंट के इस परकार से कोमेंट्स आ रहे हैं कि एमस दिल्ली में जब नीट के थूँ एडमिशन होगा तो उसकी कटोफ क्या रहेगी तो इस वीडियो में मैं आपको एमस दिल्ली की एकस्पेक्टेड कटोफ बताऊंगा और साथ ही साथ यह भी बताऊंगा कि यह कटोफ मैंने कैसे प्रेडिक्ट किया है तो आईए सबसे पहले हम देखते हैं Aims दिली की नीट के थुरू expected cutoff तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे request करना चाहूंगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके bell icon प्रेस करें वीडियो को like वे ज्यादा यशे ज्यादा share करें तो दोस्तो जब हम Aims की cutoff देखते हैं तो category wise मैं आपको यहाँ cutoff बदा देता हूँ क्या rank पर क्या cutoff रह सकती है इसमें तो हम बात करें UR category की तो UR category की rank 51 पर 685 marks cutoff रह सकती है इसमें OBC category की बात करें तो rank इसकी 300 और marks 670 इसके बाद SC category में rank 1100 और marks 650 इसके बाद ST category की बात करें तो rank 3000 और marks 630 UR PS की बात करें तो 8000 नियरबाई rank रहेगी और 600 नियरबाई marks रहेंगे OBC PS की बात करें तो 9000 rank रहेगी और 590 के नियरबाई cutoff रहने संभावना है अब मैं आपको यह बताऊंगा कि मैंने यह expected cutoff कैसे predict किया है तो दोस्तों जब हम M से New Delhi की seat matrix देखते हैं तो इसमें UR category की 51 seat है OBC की 27 seats है SC की 15 seat है ST की 7 seat है और PWBD की 5% seat है foreign category candidates के लिए 7 seat है total 107 seats AIMS दिल्ली के लिए है तो दोस्तो AIMS दिल्ली का top institution है और इसमें कोई भी student अपने seat सोट कर state या अन्य किसी medical college में admission नहीं लेना चाहता इसमें इसमें UR की 51 seat है तो TOP के 51 student सभी इसमें admission लेंगे जब NEED 2019 के TOP 50 candidates की हम बात करें तो इसमें TOP 50 candidate के 685 याने की 50 rank थी उसके 685 marks थे और जब NEED 2018 की बात करें तो जिसके 50 rank थी उसकी 665 marks थे और इस कारण से मैंने UR केटेगरी की कटोफ 685 बताई है क्योंकि उफर की जो rank है NEED 2020 में भी TOP 50 तक 685 rank थे जाने की समावना है इसलिए इसलिए AIMS दिल्ली की कटोफ UR केटेगरी की 685 रहने की समावना है दोस्तो UR केटेगरी के लिए मेरा ये prediction रोंग नहीं हो सकता हाँ बाकी केटेगरी में 15-10 marks का up down हो सकता है मगर UR OBC इसके nearby ही कटोफ रहने की समावना है नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको AIMS सभी की कटोफ बता दूँगा तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में और अगर आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है आपसे वीड़ जेहिन